एकुलिब्रियम पे एकॉमन ले लो वन माइनस अल्फा प्लस बी बाइए अल्फा प्लस सी बाइए अल्फा यह टोटल मोल्स है एकुलिब्रियम पे एकुलिब्रियम पे अब उसमें तुम्हें एबी सी सबका मास निकालना पड़ेगा करेक्ट वरेट सर्थ बट वाट वी कैन से कि जो टोटल मास इस टार्टिंग में होगा वही एकुलिब्रियम पे होगा चोकि मास को रहता है यह स्टार्टिंग में क्या है हमारे पास के वल्फ एंड मोल से स्पीशीज एक है स्टार्टिंग में इनीशली क्या है एक है यह स्टार्टिंग मास कितना होगा एंड टाइम स्मोलर मास ओफ ए है क्या हो गया एंड कैंसे लो गया जो एकूलर मास ता डऄ डट इवाई दे बायो feeling मौन वैंज अलफा प्लस भी बई ऐलफा ग्लस सी बाई अलफा इस से गउटे समदा सहां स्टू दू दूर 2ल तोई कुन फाद भॉ पिसील फाका ओॉ पिसील फाका ओॉ प्साद ये सर्व पिसको नॉद पॉ इसको नॉद अबॉ झांक यॉ झांक रॉ झांक ब झांक ब झांक बार दो अलिया लोट, से दूब रिपस. सब्सक्राइब है, अगर तुम्हें पास यह रियक्शन होता टू, अमोनिया गोल्न टू, नाइट्रोजन प्लस त्री हाइड्रोजन, इसके अगर, । इसके अगर छे मोल् के टो तो इसका एक इसका को इफिशियंट यह इसक क्या है, इसके मोल के रियर्यक्शी स्क्राइब, कर दो कर दो कर दो कि लेट्स प्रोसीड टू होजीनियस और हेट्रोजीनियस एक्कुलिब्रियम होजीनियस एक्कुलिब्रियम क्या है होजीनियस एक्कुलिब्रियम लुट rpm वहिए्ण। तोे होजीनियस एक्षब, होजीनियस एक्कुलिब्रोज्य. ठीक है। लिए मैं फेश्की डेफलेशन तो याद है सबको सब्सक्राइब अब उतना पार्ट एक सिस्टम का जिसमें सारी इंटेंटेंसिफ प्रोपर्टीस कॉंस्टेंट है और यू कैन से इन सिंपल वर्ड उतना पार्ट सिस्टम का जिसमें डेंसिटी कॉंस्टेंट है ठीक है ओके तो होमोजीनियस एकुलीब्रियम दो ही हो सकते हैं पहले कौन से हो सकते हैं जब सारी स्पीशीज कैसी हो एक अप्वस सल्यूशन दो इस तरह की सिटुएशन इस तरह की सिटुएशन ना इस तरह की सिटुएशन इस इसमें एक्टिव मास्स किस यूनिट में लेते हैं हम लोग इसमें हम लोग एक्टिव मास्स सिर्फ के यूनिट में ले सकते हैं. और इस तरह के एक्टृ ब्रियाप के लिए एक्टृ ब्रियम कॉंस्टेंट जो होगा, डैट विल आफेंज भी के सी which will be molarity of C raise to C molarity of D raise to D upon molarity of A raise to A molarity of B raise to B clear? ठीक है? तो यह तो fix है हमारे लिए दूसरा होमोजीनियस रियाक्शन कौन से हो सकता है? बताओ दूसरे टाइप के होमोजीनियस रियाक्शन कौन से हो सकते है? जब सारी चीजे गासेज हो दौनली अधर अक्वास्पेस रियाक्शन कें बी वन अल अधर तिंस र गासेज ओके? ठीक है? तो ऐसी सिचुएशन कुछ हो सकती है हमारे पास ए टाइमस ए गास प्लस बी टाइमस बी गास गोस टू सी टाइमस ए गास प्लस दी टाइमस टी गास क्योंकि गैसेज का मिक्शर भी यूनिफॉर्म होता है करेक्ट यह भी एक होमोजीनियस सिस्टम होगा ओके? तो इस होमोजीनियस सिस्टम में कौन सा एक्कुलीब्रियम कॉंस्टेंट हम लोग डिफाइन करते हैं अब हमारे पास चॉइस होती है दो एक्कुलीब्रियम कॉंस्टेंट्स की करेक्ट वी के इधर डिफाइन के पी और वी के डिफाइन के सी ओके तो के सी कैसे डिफाइन करेंगे इसमें से मोलारिटी से और के पी कैसे डिफाइन करेंगे पार्शियल प्रेशर रखेंगे करेक्ट यह हम लोग पहले भी लिख चुके हैं अग्रीड और टुडे लोग लेट्स टार्ट वेट हैं हेक्रोगीनियस एक्कुलिब्रियम में क्या होगा हेक्रोगीनियस एक्कुलिब्रियम इसमें क्या होगा मिलेकि आपनियू इसमेश्ड तर्टु करें हुरेश्तिब्रियम में अधनियू बड़ेदी प्रफित एक फेस से ज्यादा होगे, दो, ती, कितने भी फेस हो सकते हैं। Here, then we will call it as a heterogeneous reaction. Now, in such a case, पहले तो यह recognize कर लेना, कि इसमें एक जो point तुम्हें याद रखना है। यह सबोसे एसाइजम्हें लू। Is this a homogeneous reaction or a heterogeneous? यह हमोजीनियस होता है, और यह reaction? यह हेट्रोजीनियस है, देखो, फेस की definition क्या है, फिर से रियाद करो, वाट इस फेस? इस की definition recall करो, उतना पार्ट ऑफ सिस्टम जिसमें इंटेंसिफ प्रॉपर्टीज कॉंस्टेंट रहे, और इंटेंसिफ प्रॉपर्टीज का सबसे अच्छा एक्जाम्पल हम लोग क्या ले रहे हैं? डेंसिटी, तो सिस्टम का उतना पार्ट जिसमें डेंसिटी कॉंस्टेंट रहे, ओके? ठीक है? अब यह बताओ, दो अलग-अलग-अगर सॉल्वेट्स है, तो उनकी डेंसिटी तो अलग-अलग होगी ना, डेंसिटी सेम होगी, ठीक है? तो दो डिफ्रेंट सॉलेट्स हमेशा दो डिफ्रेंट फेजेज होते हैं, या ऐसे लिपको, इच सॉलेट, इच सॉलेट, इच सॉलेट, इस आ डिफ्रेंट फेज, ठीक है? ओके? यह वाद याद रखना है, तो अगर तीन सॉलेट्स एक रियाक्शन में इस वॉल्ड है, ए सॉलेट गोईन टो बी सॉलेट प्लस सी सॉलेट, तो कितने फेज का रियाक्शन हो गया वो? है? तीन अलग-अलग सॉलेट्स इन वॉल्ड है, एक रियाक्शन में, कितने फेज का रियाक्शन हो? बोलो? प्री फेज़ेशन हो इस डिफेरेंट सॉलेड इस डिफेरेंट फेज़, ओके? इसमें नहीं है? बैई यह बताओ, तुमने दो गया, तुम ऐसे सोचो, यह कंटेनर है, ठीक है? इसमें मैंने दो गैस डाली, एक वी एम गैस, ठीक है? ओके? यह जासे मिक्षेेंगी, यह सो बताओ, एस करेगी, करेंगी मिक्स होने के बाद इस कंटेनर में कहीं कि ऐसा होगा कि अलग अलग हो वैसा करेंगा कहीं पर ज्यादा है यह ज्यादा है तो इस यहां पर चाहिंव यहां का सैंपल ले लूँ यहां का सैंपल ले लूँ हर जिगाठ डेंसिटी से मिलेगी मुझे लेकिन अगर मैं दो सॉलिड्स लूँ ए सॉलेड और बी सॉलेड और इसको मिला दू यहाnd यहांपे एक डिंशिटी मिलेगी अब यूणिफर्म डेंसिटी क्ता में का लेख स्कीन होगा दो सुफरिय सक्वा करें कि डिफ्रेंट फेस होका है कि इसमें तुमने डिजॉल्व किया और मानलो साथ में केसी यह डिजॉल्व किया एक बाद डिजॉल्व हो गया तो तो इस सयूशन में हर्दिका यूनिफॉर्म डेंसिटी मिलेगी ना इस सल्यूशन में अलग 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 जिगा पे डेंसिटी अलग अलग थोड़ें होगी ओके तो इसलिए एक्वास सल्यूशन भी यूनिफॉर्म सिंगल फेस सिस्टम्स होते हैं ओके वही तो हम लोगों ने होमोजीडियस एक्कुलिब्रियम के दो सिचुवेशन किये हैं यह रिखल इसे दोन लोग अगा अगा फेस नहीं तब भी वह फेस्टे रही वह तो उसका टेशेटी वी ना रियाक्षण के वाद में वह अगा बहुत अब नहीं फेस नहीं तब बीजा थे बन देगा तो उसका डेटी बहुत रेक्शन के बाद कि देंसिटी बदल ना इन देंसिटी बदले ना कि रियाक्शन में डेंसिटी तो बदलेगी मैं लेकिन पूरे कंटेनर की अलग-अलग जिगाओ पे डैसिटी अलग अलग नहीं हो नुदी चाहिए है एक्ट्रोगीनियस के प्रॉबलम तो हम आई ये बहुत इंप्ल होंगे क्यों कि अगर रेट्रोगीनियस की बात करें यानि सॉलेड़ ऑल लीकुट्स का इवलॉं मेंट आ जिया चाहिए परेट्ट्ट है अ मियाद है न एक्टिव मास्ट क्या अलेते हैं व्यक्विट्स का अच्टिछ पास और प्योर व्युट्स और शॉलेट्स अधिए और लीक्विट्स वेल बी अकेन अग्रीड अग्रीड वान होता है कि लोग इसको वान लेंगे ठीक है तक यह रहे हैं तो हमां कांस तो बहुत इसी हो गया फिर तो हम सॉलिड और लिक्विड के नीचे कोई स्टॉचो मेट्रिक टेबे भी नहीं बनाएंगे ठीक है जैसे हम लोग अभी तक बना रहते हैं ना इक्विलिब्रियम करें तो अगर याक्शन में सॉलिड्स और लिक्विड्स इन्वार्ड है तो हमको काम नहीं करें लिए क्योंकि उनका एक्टिव मास्ट तो ड्यूरिंग दा रियाक्शन चेंज होगा ही नहीं नहीं करेंग यास स चलो यह पॉइंट नोट किया है यह सो दो नेक्स इंग वाट वी कें डिसकर्स अच्छा एक इसमें और इंपॉर्टेंट चीज है जैसे की मादलो यह रियाक्शन है एक एक समपले दो ए कमें एकश्मब्ल ही तामें एक एक्श्ण पिएम्लेक्स अच्छों एक एक्षम्लेक्स बट गरा स्थित पालट प्याह स्बोस्तो स्थित प्याह स्बड क्याम्लॉ नही Computeredit कि उत्वर की प्यूर्म, Дether παश्च्न केंट प्रॉपानी में डिजॉर्ड चीजिये और उसके उपर गैसे तो डेंसेटी अलग-अलग होगी ना कर रहे हो ना तो उसको आश्म तो इसमें बड़ा केरफुल रहेगा इसमें इकुलिब्रियम कॉंस्टेंट कैसे डिफाइज करोंगे क्या लोगे अक्टिव मर्सिस देखो एक्वर्स सल्यूशन्स की तो मोलारेटी लेनी पड़ेगी करेक्ट साथ है कि यह जाश के लिए यह ले सकते यहाद रखना तो इस ऐसा बिल्कुल सिंपिल ऐसी चीज यह हमारा सिस्टम कैसा है यह कंटेनर है करेक्ट इसमें यहां पर एक्वास सल्यूशन से कुछ पादी में डिजॉल्ट तीजिए करेक्ट और उसके ऊपर यहां गैस है करेक्ट अब A और C जो एक्वास सल्यूशन में है उनकी लेरी ती तो मैं कैसे लिखो कि जब फॉर्मूल्ट वॉल्ड जबांओ आप्मॉल्ड इसके ओनओ किसका वॉल्यू में कैसे लिखोंगा बताओ इन शर्ब्स आपान वालिम उप सैंच वाल्यूम और इस एक्वास सेलूशन सब्सक्राइब अगर तुम गैस की मोलारीटी लिखने जाये तो कैसे लिखोंगे तो अज़दा इस बोलो आज सब्सक्राइब जाएगा ना उसमें वॉल्यूम अलग हो जाएगा इसका वॉल्यूम अलग है, ठीक है? इसलिए हम यहाँ पे गास की मोलारिटी नहीं लिख सकते हैं, ठीक है? और इस टे को हम ना तो केसी कहेंगे ना केपी कहेंगे, डिस विल बी जस्ट सिंप्ली कॉल्ड आज इक्विलिब्रियम कॉंस्टेंट के ओके उसमें एक ही पॉल में रहेगा ना फिर मतलब के ही रहेगा ना सिर्फ के रहेगा नहीं हेट्रोजीनियस में भी केपी केसी हो तकते हैं, सपोज मैं अगला एक्जाम्पल लेता हूँ, यह सॉलेट गोज तो बी टाइम सुबी सॉलेट प्लस सी टाइम सी गैस, होमोजीनियस है कि हेक्रोजीनियस है यह रियाक्शन? बोलो है हेक्रोजीनियस, कितने फैजेश है इस रियाक्शन में? इसके लिए एकुलिब्रियम कॉंस्टेंट कैसे डिफाइब करोगे ए और बी का तो हमें एक्टिव मास्ट लेना ही नहीं है इस एक तो एक्टिव मास्ट वन लेना है ना इस लेक्शन में दो ही फेज होने चाहिए ना तीन के से एक फेज यह हुआ एक फेज यह हुआ एक फेज यह हुआ तीन सर्फ पिछले रेक्शन में हमने फिर क्यों दोई फेज कंसिडर किये तो की एक्वास सल्यूशन वाली चीज़े तो सेनी पानी में डिजॉल्ड है गा ओके तो रहेगा यह सब्सक्राइब का इसमें तो हमें सिर्फ एक्टिव मासी का लेना है ना एक्टिव मास हुआ है और बीका तो एक्टिव मास हुआ है कि यह सब्सक्राइब करें तो केवल सी का लेना है केवल एक जास है तुम चाहो तो उसका पार्शिल प्रेशर ले लो के पी या उसकी अगर मॉलारिटी ले लो तो के सी सब्सक्राइब कर सकते और देखरों यह प्रॉब्लम कितनी सिंप्ल हो जाएगी या तो हमें सॉल्विंट भी बहुत आसान पड़ेगी तो कि एक्ट्रोजीरियस एक्कुलिब्रियम में तो बहुत कम टर्म्स इंवाल्ड होंगी ना तो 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 तुम वैसा ही कायब कर दे र जाएगी अलग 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 जिगां पर देंसिटी अलग अलग हो जाएगी नहीं सब्सक्राइब कर दो एक मिनिट इसके पीछ लिप पिछला पेश एक मिनिट इसके पीछ लिप पिछला पेश एक मिनिट यह यह सो चलो कुछ एक्रोजीनियस की प्रॉब्लम्स देखते हैं तो क्या करना एक्रोजीनियस की प्रॉब्लम्स में अप्रोच दिया रहे है और उनके नीचे कोई टेविल भी नहीं बना लिए एक यह सब चलो एक बार कुछ स्टार्ट करना की कोशिश करो अटेंट परोजरा एफ बीएस लेवेल वाट लेवेल वन थर्टी तक सब्सक्राइब कर लिए सरी प्रॉब्लक कर लिए सरी प्रॉब्लक कर लिए यह और नो नाय से थे लो यह तीन करो लेवेल वन से कर ले हैं एक यहिएस लेवेल वन सेफ़ेभिश आपने यह ए यहाए बीएप फ्रॉब्लक कर लिए गर रहे हैं ज्वजर दोरी प्रॉब्लक कर लिए फिए प्रॉब्लक कर लिए यह बीए रहे झाप्ट और गेट एक्विप्ट एडवांस में भी अब आते हैं जरा सिंगल ओप्शन करेक्ट का थर्ड झाल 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 है कर दो कर दो कर दो कर देते हैं सब कर देते हैं चोटे-चोटे-चोटे प्रॉबलम में क्या दिक्कत आ रही है रियक्शन दिया है प्रॉबलम में सब्सक्राइब दिख रहा है हेक्ट्रोजीनियस है और सॉलिड्स का एक्टिव मास हम लोग क्या लेंगे वाल बस इतनी बाते याद करके स्टार्ट करते हैं प्रॉबलम प्रॉबलम का में रियक्शन दिया है एन एच फॉर एच इस सॉलिड्स इस गोईं टू एन एच थ्री गास प्लस एच टू एस गैस ठीक है एक फ्लास्क में स्टार्टिंग में पॉइंट फाइव एटियम अमोनिया है और थोड़ा एन एच फॉर एच एस है सॉलिड्स जो डिसोर्सियेश्ट करता है के पी दिया है तो स्टार्टिंग कैसे बना होगे टेबल बताओ एच फॉर एच एस के नीचे क्या लिखोगे स्टार्टिंग में थोड़ा डाला है ना तो क्या लिखके एक्स मोल्स या किस यूनिट में लिखके बोलो सॉलिड के नीचे में टेबिली नहीं बनानी है क्यों वरी करें हम जो भी हो इसका इनिशियल पॉइंट फाइव एटी एम दिया है और यह इनिशियल ही जीरो है करेक्ट अब रियाक्शन प्रोसीड होगा थोड़ा एनेच फॉर एचेस डिसोसीएट हुआ उससे माल लो इसके कुछ और मोल्स बने और इसका प्रेशर पी बढ़ गया कि तो एस्टुएस के भी उतने ही मोल्स बनेगे जितने अमोनिया के बनेगे दोनों का स्टॉच्व को इफिशेंट हुआन है तो इसका भी प्रेशर P बढ़ गया correct agreed एकुलिब्रियम पे अमोनिया का प्रेशर हो गया 0.5 प्लस P और H2S का प्रेशर हो गया P ओके अब इस रियक्शन का KP कैसे डिफाइड होगा partial pressure of ammonia into partial pressure of H2S रियाक्टेंट तो solid है वो तो आएगा ही नहीं पिक्चर में ओके जैस्टर एपी की वैल्यू कितनी दी है तो मैं प्रॉब्लम में 0.11 इस इक्वाइड टू पॉइंट फाइव प्लस पी इंटू पी इस कॉड्रेटिक से पी के लिए सॉल्फ कर लोगे यह सर्थ पी आ गया तो दोनों के पार्शियल प्रेशर आ गया एक्कुलिब्रियम पे प्रॉब्लम में दिया है स्टार्टिंग में क्या क्या डाला है कंटेइनर में अमोनिया है और थोड़ा सा सॉलेड फूर एचेस ऊसे क्लियर स्टार्टिंग में ह् टू एच्ट विएज नहीं है कंटे ते नमें कि पाचिल प्रेशनव यह समझारेएिक प्रेशर क्या होता है गैस का उज्सके के मोल्स इंटू आटी भाई वी टोटल प्रेशर कहां से ले रहा है इस पार्शियल प्रेशर अपॉन टोटल प्रेशर तो मोल फ्रैक्शन होता है हां स्वारी सब्सक्राइब कर लोगे इस प्रॉब्लम को कि यह से रियाक्शन दिया एनेच फोर एच जोस्तु एड़ेश थी गास प्लस च्टू एक सेक्ट देंसर थैंक यू तो इस बार स्टार्टिंग में केवल सॉलिड रख था है ठीक है तो अब की इनीशियली तुम क्या बनाओगे यह दोनों इनीशियली क्या लिखोगे जीरो ओके रियाक्ट होके यह अगर इसका प्रेशर पी बढ़ा तो इसका भी पी बढ़ेगा तो इकुलिब्रियम पे क्या होगा दोनों का प्रेशर पी और पी करेक्ट इकुलिब्रियम पे टोटल प्रेशर कितना दिया है 1.12 ATM और हम लोग के टेबल के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए टोटल प्रेशर पी प्लस पी तो इससे पी क्या आगया 0.56 ATM क्या होगा इसका पार्शियल प्रेशर ओफ अमोनिया इंटू पार्शियल प्रेशर ओफ एस एस डाट एस पी स्क्वेर बाट इस पॉइंट फाइफ सिक्सक्स का स्क्वेर ठीक है समझ में आया 33 33 में सियो टू का कंसेंट्रेशन पूचा है विचे इन इकुलिब्रियम वें सियो की मोलारिटी दिये और रियाक्शन दिया है एफियो सॉलेट प्लस यो गैस गोस्टू एफी सॉलेट प्लस यो टू गैस कितने फेस का रियाक्शन है यह इन थ्री फेसे कौन कौन से एक गास फेस और दो सॉलेट फेस इस रियाक्शन का के कैसे दोगे या कैसी कैसे देंगे एक्टिव मास ओफ सी ओ टू अपॉन एक्टिव मास ओफ सी ओ करेक्शन तो आएगे ही नहीं अग्रीड ये तुम्हें दिया है फाइब इसकी वैल्यू और सी ओ की बॉलारिटी दिये तो सी ओ टू की बॉलारिटी तो बहुत इसली निकाल लोगे क्या हो गई सी ओ टू की मॉलारिटी फाइव इंटू मॉलारिटी ऑफ सी ओ और सी ओ की मॉलारिटी कितने दिये तू पॉइंट फाइव इंटू टेन रेस तू बाइनस टू करेक्ट सही है यह सो लेवल वन के तीनों क्लिया रहे है लेवल टू का डाइट सब्सक्राइब लेवल टू के नाइट में कैल्शियम कार्बोनेट के डिसोसियेशन का के पी दिया है कैल्शियम कार्बोनेट का डिसोसियेशन रियक्शन क्या होगा सीए सीओ त्री सॉलेड गोस्टू सीए ओ सॉलेड प्लस सीओ टू गैस करेक्ट इसका के पी कितना दिया है पोर इंटू टेन रेस तू माइनस टू थिसके पीका एक्सपेशन कैसे लिखो के बताओ किया होगा इसके के पीका एक्सपेशन पार्शियल प्रेशह सी औडू गारी दोनों तो तो यानि अगर ये रियक्शन ओर आ तो सी ओ टू का तो पार्शियल प्रेशर डेफिनेटली यही होगा और अब आगे एक और रियाक्शन दिया है कार्बन सॉलिड प्लस सी ओ टू गैस गोस्टू टू सी ओ इसका केपी दिया है टू इसके केपी का क्या एक्स्पेशन होगा बताओ और तो यहां से सी ओ का पार्शियल प्रेशर तुम्हें मालूम है अगरेट यहां से सी ओ का पर्शियल प्रेशर आजाएगा यह सो दो और कर दो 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 गेट एकोइब्ड के सिंगेल करेक्ट का थार्ड और सेवेंथ थार्ड प्राबलेंथ प्राब्लम Consider dissociation of SO3, NX3, PCL5, NN2O4 in four different vessels. SO3 का dissociation reaction क्या होगा बताओ. क्या बनाएगा SO3? बोलो. SO2 plus half O2. SO2 plus half O2. Correct? Ammonia. Half N2. Plus 3 by 2H2. Correct? PCL5. PCL3 plus Ci2. N2O4. 2 and O2. Okay? अब चार options दी हैं, जिसमें हमें इनके molar masses के बारे में कुछ बात की है, equilibrium पे. Equilibrium mixture का molar mass कैसे देते थे? यह formula लगाते हैं? Correct? Okay? Yes, sir. अब चलो लगाते हैं जरा. तो इसका molar mass क्या होगा, equilibrium बेंड. numerator में चार रखोगे, SO3 का molar mass correct? SO3 का molar mass कितना है? 80? Agreed? Yes, sir. denominator में क्या 1 minus alpha plus B by A alpha. SO2, SO3 दोनों का stoichiometric coefficient 1 है, plus C by A alpha. यह हो गया? Correct? Yes, sir. कितना आगी आई है? 80 upon 1 plus alpha by 2. Agreed? बोलो, कोई नहीं नहीं है. अब यह बताओ, alpha की maximum value कितनी हो सकती है? 1. 1. अगर मैं alpha को 1 रख दू, तो कितना आ रहा है molar mass इसका? इस mixture का equilibrium mixture का molar mass कितना आएगा अगर alpha को 1 रख दू. इसे आपान थ्री हो गया ना? इस सर, इस सर, इस सर, इस रख ली, 53.3 तक आएगा सर, 53.3, तो वो इस mixture की minimum molar mass हो गया, अगर alpha maximum है, तो molar mass minimum हो गया ना? इस सर, और इसी तरह alpha की minimum value क्या हो सकती है, जीरो, alpha को 0 रखूँगा तो molar mass 80 आगया, तो इस equilibrium mixture का molar mass किस range में हो सकता है, 53.3, और option A में क्या दिया है, 50, 50, तो option A तो गलत हो गया, होई नहीं सकता है, 50 का molar mass, correct, इस equilibrium mixture का molar mass 50 हो सकता है, क्या? अब इसी तरह चलो, अगले के लिए चेक करते हैं, अमोनिया का molar mass 70, 1 माइनस alpha, प्लस हाफ alpha, प्लस 3 बाइ 2 alpha, इस 17 अपान 1 प्लस alpha, 0 और 1 वैल्यूज रखें तो 8.5 से लेके 17 के बीच हो सकता है, प्रॉब्लम में कितना दिया है? 19 हो सकता, PCL 5 के लिए वर्किंग करते हैं, क्या होगा molar mass at equilibrium? 208.5 अपान 1 माइनस alpha, प्लस alpha, प्लस alpha, 208.5 अपान 1 प्लस alpha, किस रेंज में हो सकता है? 104.25 से लेके 208.5, क्या दिया है प्रॉब्लम में? 120 हो सकता है, यह correct है, clear? समझ में आया? 40 वाला भी चेक कर लो, 204 का molar mass 92, 1 माइनस alpha, प्लस 2 alpha, 92 अपान 1 प्लस alpha, लिमेट्स रखोगे, तो 46 से 92 के बीच हो सकता है, प्रॉब्लम में दिया है 40, नहीं हो सकता है. एक है, clear? Sir. Bolo. Sir, एक बाथ 33 वाला प्रसान लेका होना? Thank you, sir. समझ में आया यह है? Yes, sir. Yes, sir. 1 plus alpha, यह होगा, no? 1 plus, sorry. वरी. Got कर लिया? 1 एिम्हें बांकिन एंड दूम को ऑन जाने में और वियंग बस्ट एंड स्वंड एंड लाहे एंड लेड लाहे व खो स्वेड में प्रब्लम अमोनियम कारवामेड डिकम्पोजेश तो रिया नह तू सी ओ ओ ओ नह फूर सॉलिड ये डिकम्पोज करके बना रहा है दो अमोनिया और एक सी ओ तू करेक्ट पॉर्दा रियाक्शन के पी गिवेन स्टार्टिंग में एक मोल लिया है इस सॉलिड का इकुलीब्रियम पे टोटल प्रेशर चाहिए तो इनीशियली यानि यह दोनों जीरो लिये हैं आपने इसका प्लस टू पी इसका प्लस पी प्लस इकुलीब्रियम पे टू पी और पी होगा है प्रेशर उसका वन माइनस पी होगा ना एनेच टू सी ओ एनेच तू सॉलिड के नीचे कुछ करोगे क्या सॉलिड का प्रेशर लिखोगे सॉलिड के नीचे क्यों टेविल बनाओगे यह सब्सक्राइब है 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 को जीरिया सी इकुलीब्रियम यह मुझे वह बन मोल दिया था इसलिए मैंने वह सॉलिड की इंफर्मेशन दे भी तो उससे कुछ कुछ कंफ्यूज मत हो प्रेशा जेचा कप्या कंफ्यू इसका पर्सिय और रचेल प्रेशर एस्ट उस्सक्वे इंफ कॉन ड्यूटेशर प्रेशर अफयू टे उस्सक्राइब she uld इक्वाल टू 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 पी स्क्वेयर इंटू टू पी टू पॉंट नाइन इंटू टैने स्टू माइनर्स फाइब इस फूर पी क्यूब इससे पी की वैल्यू निकाल लोगे तो टोटल प्रेशर पूचा है एकुलिब्रियम पे के तो टोटल प्रेशर क्या है एकुलिब्रियम पे 3P की वैल्यू निकाल ली है वो इसमें सब्स्यूट कर देना टोटल प्रेशर मिल जाएगा तियर देख्वाइब झाल झाल ये ली अन्यूद्ट जयरोड ये लीकारिट ये लीकारिक